Hello everyone, welcome back to my channel everything about fashion. आज हम बनाएंगे Straight Plazzo, जिसके लिए मैंने यहाँ पर दो मीटर कपड़ा लिया है। सबसे पहले हम यहाँ पर कपड़े को उल्टा कर कर फोर फोल्ड कर लेंगे। फोर फोल्ड करने के बाद हम यहाँ पर मार्किंग करेंगे, ठीक है। मैंने किस तरह फोर फोल्ड किया आप देख सकते हो। यहाँ पर हमारा ऊपर वाला पार्ट भी ओपन है, नीचे वाला फोल्ड है, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पर दो इंच का निशान लगाया है बेल्ट का, ठीक है। बेल्ट के निशान के बाद ही आपको, ठीक है, रेडी लेंथ का निशान लगाना है। उसके बाद मैंने यहाँ पर चौड़ाई का निशान लगाया है, जो कि मैंने हिप का चौथा भाग निकाला है, उसमें दो इंच प्लस किया है, जिसका निशान मैंने यहाँ पर बारह इंच लगाया है। उसके बाद मैंने यहाँ पर आसन का निशान लगाया है, जो कि बारह इंच है। इसका भी सेम ही है, जैसे हमने चौड़ाई रखी है उसी तरह हमने यहाँ पर आसन रखा है। हिप, हमारी हिप का चौथा भाग, जिसमें हम दो इंच प्लस करेंगे, जिसके बाद ये निशान मैंने लगाया है बारह इंच। उसके बाद मैंने यहाँ पर दो इंच एक्स्ट्रा लिया है, जो कि लूजिंग के लिए है, ठीक है। उसके बाद हमने यहाँ पर लेंथ का निशान लगाना है, जितनी हमारी रेडी लेंथ है। ये निशान हमने यहाँ पर बेल्ट के निशान को छोड़कर लगाना है, ठीक है। यहाँ पर मैंने सैंतीस इंच का निशान लगा लिया है रेडी लेंथ। जितनी हमें plazzo की लेंथ चाहिए उस हिसाब से हमने यहाँ पर निशान लगा लिया है, ठीक है, बेल्ट वाले पार्ट को छोड़कर, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पर डेढ़ इंच का निशान लगाया है, जिस पर हम फोल्ड करेंगे। ये हमारा एक्स्ट्रा है डेढ़ इंच, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पर पौंचे का निशान लगाएंगे। जितना हमें पौंचा चाहिए उस हिसाब से हम यहाँ पर मार्किंग करेंगे। यहाँ पर मैंने तेरह इंच पौंचा रखा है, आप चौदह भी रख सकते हो, पंद्रह भी रख सकते हो और कम भी रख सकते हो, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पर निशानों पर मार्किंग कर दी है, ठीक है। उसके बाद हमने यहाँ पर पूरे पूरे मार्किंग पे ही कटिंग करनी है, एक्स्ट्रा मार्जिन कोई भी नहीं लेना, ठीक है। पूरे पूरे निशानों पर हम यहाँ पर कटिंग कर देंगे। ये हमारे दो पीसेज हो जाएंगे, इसे हम सीधा कर लेंगे। उसके बाद दोनों निशानों पर जो हमारे आसन के, ठीक है, निशान है उस पर हम सिलाई लगा देंगे। और ये सिलाई हम यहाँ पर नीचे से ऊपर की तरफ लगाएंगे, ठीक है, ऊपर से नीचे की तरफ नहीं लगानी, ठीक है। उसके बाद हम इसे, ठीक है, सही कर देंगे, सीधा कर देंगे। सीधा करने के बाद आप देख सकते हो किस तरह लग रहा है। उसके बाद हम यहाँ पर हमारे जो पौंचे हैं उस पर मार्किंग करेंगे, जिससे हमें विजिबल हो हमें कितनी सिलाई लगानी है, ठीक है। इसी तरह मैंने यहाँ पर दूसरे पौंचे पर भी निशान लगा दिए डेढ़ इंच का, ठीक है, जिस तरफ दूसरे पर लगा हुआ है, ठीक है, सीधे पार्ट पर लगाया जिससे हमें पता चलेगा, ठीक है। दोनों तरफ निशान लगाने के बाद हम यहाँ पर इस पर लेस लगाएंगे, ठीक है। अंडरग्राउंड लेस लगाने के लिए मैंने यहाँ पर जो हमारा कपड़ा है उसे उल्टा रखा है। Then उसके बाद हम यहाँ पर इस पर लेस रख देंगे, ठीक है। और यहाँ पर जो मैं सिलाई लगा रही हूँ वो मोटी लगा रही हूँ, आपको बारीक नहीं लगानी, वरना आपकी जो लेस है वो ख़राब हो जाएगी अगर आप ज़्यादा बारीक लगाओगे तो, ठीक है। इसके बाद मैंने यहाँ पर लेस को उल्टे तरफ फोल्ड कर दिया, ठीक है। फोल्ड करने के बाद हम इस पर सिलाई लगा देंगे, ठीक है। ये हमारे सीधे की पार्ट की तरफ आ जाएगी, ठीक है। ये सिलाई आप मोटी भी रख सकते हो और बारीक भी रख सकते हो, ठीक है। ये मैंने नॉर्मली रखी है, ठीक है, ना ज़्यादा बारीक है ना मोटी है, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पर इसे अंदर की तरफ अच्छे से फोल्ड करने के लिए यहाँ पर सिलाई लगा देनी है ऊपर से, ठीक है, जिससे ये फिनिशिंग के साथ बने। इसी तरह हमने यहाँ पर दूसरे पौंचे पर भी लेस लगा लेनी है, ठीक है। ये हमारी अंडरग्राउंड हमने यहाँ पर लेस लगा ली है, ठीक है। दोनों पौंचे पर हम इसी तरह लगाई है। उसके बाद हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर मैं एक पौंचे से सिलाई लगाना शुरू करूँगी, ठीक है, दूसरे पौंचे तक इसकी सिलाई लगाऊंगी, ठीक है। यहाँ पर मैंने आधा इंच का मार्जिन छोड़ा है।
ये सिलाई हम यहाँ पर आसन से लगाते वक्त दूसरी साइड तक सिलाई लगा देंगे। ये सिलाई मैंने यहाँ पर बारीक लगाई है और यहाँ पर हम सिलाई को पक्का कर देंगे, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पर बेल्ट वाला पोर्शन रेडी करेंगे। यहाँ पर हम दो इंच का निशान लगा देंगे। वैसे तो हमने ये निशान पहले भी लगाया था, लेकिन हम यहाँ पर इसे डार्क कर देंगे, ठीक है, दोनों तरफ लगा देंगे जिससे ये विजिबल हो और हमें कपड़े को फोल्ड करते वक्त कोई परेशानी ना आए, ठीक है। यहाँ पर जो मैंने निशान लगाया उसी हम निशान पर हमने यहाँ पर इसे फोल्ड करना है, ठीक है। दो इंच पर ही हमने यहाँ पर फोल्ड करना है। ये हमने दोनों साइडों पर निशान लगा लिया है, ठीक है। निशान लगाने के बाद हम इसे उसी निशान पर फोल्ड कर देंगे, यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। लेकिन ये सिलाई हमने यहाँ पर इसे पूरी नहीं लगानी, ठीक है। बीच में आसन के बीच से जो हमने ऊपर की तरफ सिलाई आ रही है, ठीक है, उस पर से हमने यहाँ पर दो इंच का मार्जिन छोड़ा है, जिसमें से हम यहाँ पर इलास्टिक इसमें लगाएंगे, ठीक है। ये हमने पूरे पूरे निशानों पर फोल्ड कर दिया है कपड़े को, ठीक है, बेल्ट को फोल्ड कर दिया है। मैं किस तरह कर रही हूँ आप देख सकते हो। यहाँ पर मैंने एक सिरे से सिलाई लगानी शुरू की है, बारीक सिलाई लगाई है और दूसरे सिरे पर, ठीक है, इसमें थोड़ा सा मार्जिन छोड़ देंगे इलास्टिक के लिए, उस तक हम यहाँ पर इसे ख़त्म कर देंगे, ठीक है। ये हमने बेल्ट को फोल्ड कर लिया है। उसके बाद हम यहाँ पर इलास्टिक लेंगे। इलास्टिक जो हम लेंगे हमारी वेस्ट के हिसाब से लेंगे। यहाँ पर हमारी जो वेस्ट है वो बत्तीस इंच है, लेकिन हम यहाँ पर इलास्टिक जो लेंगे उससे तीन से चार इंच कम लेंगे। यहाँ पर मैंने इलास्टिक की जो लेंथ ली है, ठीक है, सिर्फ सिंगल सिंगल साइज में, वो ली है उनतीस इंच, ठीक है, ट्वेंटी नाइन इंचेस मैंने यहाँ पर इलास्टिक ली है। यहाँ पर मैंने सेफ्टी पिन की हेल्प से एक सिरे से इलास्टिक को डालना शुरू किया है, दूसरे से हम यहाँ पर निकाल लेंगे। और ये इलास्टिक आपकी सीधी होनी चाहिए, इसमें कोई भी, ठीक है, घुमाव नहीं होना चाहिए, ठीक है। इस तरह से हमने यहाँ पर इसे सीधा कर देना है। यहाँ पर मैंने सेफ्टी पिन की हेल्प से दोनों तरफ इलास्टिक को सेट कर लिया, जिससे हमारी इलास्टिक, ठीक है, बीच में घूमे ना, ठीक है। इसके बाद मैंने यहाँ पर इलास्टिक के एक सिरे को दूसरे सिरे पर रख कर यहाँ पर पक्का कर दिया है, ठीक है, सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने के बाद हमने यहाँ पर इसे, ठीक है, सीधा कर कर दोबारा से चेक कर लेंगे कि जो हमारी इलास्टिक है उसमें बीच में घुमाव, सिलवट ना हो और फोल्ड ना हो बीच में, ठीक है। इस हिसाब से हमने यहाँ पर इसे सेट कर लेना है, सीधा कर लेना है। उसके बाद जो हमारे कपड़े का यहाँ पर मार्जिन खुला हुआ है, ठीक है, हमारे कपड़े का पीस जो ओपन है, यहाँ से हमने इलास्टिक, ठीक है, लगाई है, उसको हम यहाँ पर ऊपर से सिलाई लगा देंगे। अच्छे से हम यहाँ पर इसको सिलाई लगाने के बाद, ठीक है, दोबारा से चेक कर लेंगे। और उसके बाद जो बीच वाली सिलाई लगाएंगे वो थोड़ी मोटी लगाएंगे, थोड़ी क्या मोटी लगाएंगे, ठीक है, जिससे हमारी जो इलास्टिक है वो अच्छे से लग जाए। और हमने यहाँ पर इलास्टिक को खींच के लगाना है, ठीक है, एक साथ नहीं लगाना, खींच के लगाना है। अगर आप ऐसे ही लगा दोगे तो ये उस पर ही सिलाई लग के रह जाएगी, ठीक है, खींच नहीं होगी आपकी इलास्टिक, ठीक है, इसलिए आपको यहाँ पर इलास्टिक को खींच कर लगाना है। ये हमने बीच में सिलाई लगा दी है और ये हमारा Straight Plazzo बनकर रेडी हो चुका है। आप देख सकते हो ये किस तरह बना है।
और देखने में किस तरह लग रहा है। I hope ये video आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe my channel. Comment करना मत भूलिएगा। Also follow me on Instagram and Facebook. Thank you for watching.